Welcome back guys, welcome to your own channel Shapers Education. मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर, आपका बड़ा भाई CA Mohit Taparia. और मेरे पास बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आते हैं, बहुत सारे बच्चों के Instagram पे बहुत सारे डीएम्स आते हैं कि सर कुछ ऐसा बताइए जिससे हम लोग हमारे Accounts के पेपर में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स ला सके, पूरे मार्क्स ला सके। अभी भी कहीं ना कहीं सर कुछ छूट रहा है, हमें नहीं पता चल रहा हम क्या करें जिससे हमें और बेहतर मार्क्स Accounts में मिल सके। सो, आज है ये वीडियो जो आपको Accounts में पूरे मार्क्स दिलवाने में मदद करेगा। आज है ये वीडियो जहां पे मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताऊंगा कि जो टॉपर्स होते हैं, जो रैंकर्स होते हैं, वो किस तरीके से अपने Accounts को, Accounts के पेपर को अटेम्प्ट करते हैं। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए खास है जिन्हें Accounts में पास होने की प्रॉब्लम्स हो रही है। ये वीडियो उन लोगों के लिए खास है जो Accounts में सम करते पूरा है बट पूरे मार्क्स टीचर देता नहीं है। आपने छह मार्क का सम अटेम्प्ट किया है, क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, टीचर चार मार्क देता है, साढ़े चार देता है, पांच देता है, पूरे छह आपको नहीं दे रहा है। ये उन लोगों के लिए है जिनको आज भी नहीं पता चल रहा है कि कौन से क्वेश्चंस को किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। सो गाइस, आज का वीडियो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग को पूरा फोकस यहाँ रखना। मैं आपको हेल्प करता हूं कैसे Accounts में अपने ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लेके आ सकते हैं। अब मैं आपको सबसे पहला वेपन बताता हूं Accounts में सबसे ज्यादा मार्क्स लाने के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट है आपको चाहिए कॉन्फिडेंस। आपको सबसे पहले चाहिएगा Accounts के अंदर कॉन्फिडेंस। अब ये कॉन्फिडेंस कैसे आएगा वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें हमेशा से हमारे टीचर बोलते थे कि एक अच्छा अकाउंट स्टूडेंट हमेशा अपने एटीट्यूड से जाना जाता है और एक अच्छा अकाउंट स्टूडेंट क्वेश्चन को अपने पॉजिटिव एटीट्यूड से अटेम्प्ट करता है तो आंसर अपने आप निकलता है। मतलब उसे कॉन्फिडेंस चाहिए, उसे एक पॉजिटिव एग्रेशन चाहिए, उसे एक पॉजिटिव एटीट्यूड चाहिए। बट सर कॉन्फिडेंस ऐसे ही नहीं आता है, कॉन्फिडेंस आता है सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से। किससे आएगा कॉन्फिडेंस? आएगा सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से। मेक श्योर कि आप लोग को Accounts में बहुत सारे सम्स को प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आप जिस भी पर्टिकुलर स्कूल से पढ़ रहे हैं, जिस भी बोर्ड से पढ़ रहे हैं, अगर आप 12th Commerce के बच्चे हैं, आप एक चीज समझ लो, आप जितने क्वेश्चन ज्यादा सॉल्व करोगे उतना ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। सर जी कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत पतली सी लाइन है। ओवर कॉन्फिडेंस उनका होता है जो बिना कुछ किए सोचते हैं कि मेरे ज्यादा मार्क्स आएंगे, मैं फुल मार्क्स लेके आऊंगा, बिना ज्यादा एफर्ट्स दिए, बिना ज्यादा प्रैक्टिस किए। जबकि कॉन्फिडेंस उन बच्चों का होता है जो बहुत प्रैक्टिस करते हैं और फिर उन्हें लगता है कि हाँ भैया मेरे पूरे मार्क्स आएंगे या I will score good marks. That is confidence. मैं आपको कॉन्फिडेंस गेन करने के लिए कह रहा हूं। तो आपका सबसे पहला टास्क होगा whenever you are preparing for Accounts exam से आपको Accounts में अभी भी डर लग रहा है तो ज्यादा से ज्यादा सम प्रैक्टिस करिए, टेक्स्ट बुक करिए, रेफरेंस बुक करिए, अपने क्वेश्चन बैंक करिए। अगर आप Gujarat Borad के बच्चे हैं गाला करिए, अगर आप CBSE के बच्चे हैं ओसवाल करिए, अरिहंत पब्लिकेशंस करिए, CBSE के दुनिया सार, दुनिया भर के सैंपल पेपर्स और रिसोर्सेज अवेलेबल है वो करिए। जितना ज्यादा आप इन चीजों पे मेहनत करेंगे उतना ज्यादा आपको इन चीजों का मजा आएगा। So please make sure start solving as many questions as possible. आप जितने क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो उतने क्वेश्चंस को आप सॉल्व करने की 100% कोशिश करिए। नेक्स्ट वन, अब मैं आपको आज कुछ टेक्निक्स बता रहा हूं जो आपको पेपर लिखते टाइम ध्यान देना है, स्पेसिफिकली 12th Commerce वाले बच्चों के लिए। हम जब 12th Commerce की बात करते हैं, हमारा 12th Commerce अलग-अलग पार्ट में डिवाइडेड है। सबसे पहले हम बात करते हैं एमसीक्यू कैसे अटेम्प्ट करना है। देखो, जब हम पेपर लिखने जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट होता है टाइम मैनेजमेंट। सबसे इंपॉर्टेंट होता है टाइम मैनेजमेंट, जो मैं आपको पूरा का पूरा एक अलग वीडियो में सिखाऊंगा कि किस तरीके से टाइम मैनेज करना है। बट फिलहाल मैं आपको इतना बताता हूं कि टाइम मैनेजमेंट पूरा का पूरा हिल जाएगा अगर आपने अपने एमसीक्यूज को एक प्रॉपर टाइम में खत्म नहीं किया है तो। एमसीक्यूज छोड़ना सबसे बड़ी बेवकूफी होगी। हमें एमसीक्यूज के पूरे मार्क्स मिलते हैं अगर हमें एमसीक्यूज आते हो तो। 20 मार्क के एमसीक्यू में से 18, 19, 20 लाना कोई बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहला आपका टास्क रहेगा how to right MCQs. जब आप एमसीक्यूज लिखिए, हेडिंग दे दीजिए भैया आप एमसीक्यू लिख रहे हैं। फिर अगर आपका ये क्वेश्चन पेपर है, इस मार्जिन में खाली क्वेश्चन नंबर लिखिए, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3। अब कुछ बच्चे टाइम वेस्ट करते हैं, वो लिखते हैं आंसर 1 या वो लिखते हैं सोल्यूशन 1। तो सर ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस है, this is an answer sheet, इसमें आंसर्स ही होंगे। Why are you wasting your time in writing answer 1, answer 2 या solution 1, solution 2? Don't waste your time, right? 1, 2, 3, that's it. कैसे लिखना है आपकी इच्छा। आप 1 के बाजू में राउंड लगाइए, आप 1 के बाजू में ऐसा कोई सिंबल लगाइए, आप 1 के बाजू में फुल स्टॉप लगाइए, कुछ भी लगाइए, आपका नंबर क्लियरली विजिबल होना चाहिए, आपका मोशन कम से कम वेस्ट होना चाहिए। इसलिए सिंपल तरीका यही है, जस्ट राइट 1, दैट्स इट। आगे 2 लगाना, गोल बनाना, एरो लगाना, कर्व्स बनाने, ब्रैकेट्स बनाने कोई जरूरी नहीं है। Keep it simple, 1 number, right? और ये नंबर होना चाहिए मेन मार्जिन के अंदर। अंदर आप लिखेंगे अपना जो भी ऑप्शन है, सपोज मेरा ऑप्शन है ए। अब प्लीज ये ध्यान दीजिएगा, बहुत बार हर पेपर में ऑप्शंस अलग-अलग तरीके से देते हैं। कहीं पे ऑप्शंस देते हैं रोमन लेटर्स के अंदर 1 2 3 4, कहीं पे ऑप्शंस देते हैं एबीसीडी के फॉर्मेट में, कहीं पे ऑप्शंस देते हैं कैपिटल एबीसीडी के फॉर्मेट में। मैं आपसे रिकमेंड करूंगा, ये चलिए मैं बोर्ड की प्रिपरेशन की बात नहीं कर रहा, आप आगे अगर कोई प्रोफेशनल एग्जाम्स देंगे तो भी ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि जैसा वहां पे जो पर्टिकुलर ऑप्शंस के आगे दिए हुए आप वही लिखेंगे।
और जैसा पर्टिकुलर पेपर में दे रखा है वैसा लिखेंगे। अगर पेपर में A dot B dot C dot D dot किया, आप भी वही यूज करिए। पेपर में अगर ए के आगे कर्व बनाए हुए, आप भी वही यूज करिए। सर्कल बनाए हुए, आप भी सेम वही यूज करिए। एग्जामिनर को लगना चाहिए कि बच्चे ने पेपर पे पूरा ध्यान देके लिखा है। एंड सिर्फ एबीसीडी लिख के मत छोड़िएगा, उसके आगे का जो ऑप्शन है वो भी आपको पूरा यहाँ पे लिखना रहेगा, राइट। बड़ा हो छोटा हो डजेंट मैटर, ज्यादा टाइम लगता नहीं है। पहले लिखिए ए, उसके आगे के ऑप्शंस भी लिखिए। आप कहेंगे सर क्या ये जरूरी है? देखिए बच्चा लोग, वैसे जरूरी नहीं है, बट मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा आप करिए, क्योंकि बहुत बार जल्दी जल्दी में हमारा ए और हमारा डी सेम हो जाता है। अब आपने ए लिखा है कि डी लिखा है, एग्जामिनर समझ नहीं पाता है, तो उसके आगे लिखे हुए आंसर से हमें पता चलता है कि हम क्या कहना चाहते हैं। कुछ बच्चे बहुत बहुत गंदी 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 mistakes करते हैं, सी को ई बना देते हैं, राइट। तो एग्जामिनर आपके कभी कभार अल्फाबेट्स को समझ नहीं पाता, इसलिए आगे का पूरा ऑप्शन लिखिए, आपके मार्क्स कभी नहीं जाएंगे। सो प्लीज बच्चा लोग ट्राई करिए कि एमसीक्यू के अंदर कोई भी टाइम पास मत करिए, आपके सारे ऑप्शंस अंदर आने चाहिए, ब्रैकेट के बाहर ऑप्शंस लिखना आपको अलाउड नहीं है। This is the first thing which you have to keep in mind while writing your accounts paper. Second, अब आती है बहुत सारे जनरल एंट्रीज हम, हमको पूछे जाते हैं, एडमिशन में पास एडजस्टमेंट्स पूछे जाके जाते हैं, गुडविल के एडजस्टमेंट्स पूछे जाते हैं, हमें कहा जाता है इसके लिए जनरल एंट्री करिए। हम एक सिंगल एंट्री हमें करनी होती है पूरे दो मार्क या तीन मार्क के क्वेश्चन के लिए, तो हम क्या करते हैं, हम उसके लिए कोई भी फॉर्मेट नहीं बनाते हैं। सर मैं ऐसा रिकमेंड नहीं करूंगा, चाहे एक एंट्री हो चाहे दो एंट्री हो, अगर जनरल एंट्री है तो आपको फॉर्मेट पूरा बनाना पड़ेगा, मतलब आपको पूरा तरीके से डब्बा बनाना पड़ेगा। यहां आप लिखोगे डेबिट, यहां आप लिखोगे क्रेडिट, आप फिर यहां पे लिखोगे डेट, यहां पे आप लिखोगे पर्टिकुलर्स, यहां पे आप लिखोगे एलएफ, बराबर है। ऐसे करके आपका ये पूरा बॉक्स बनेगा। फिर बॉक्स के ऊपर आप हेडिंग देके general entries in the books of so and so, अगर बुक्स आपको ओनर के नाम दिए हुए हैं, किसकी किताब है, तो in the books of so and so भी लिखिए। फिर यहाँ पे डेट दिया हो तो डेट लिखिए, नहीं तो सीरियल नंबर लगा दीजिए वन। फिर आपकी जो भी एंट्री, एंट्री लिखने का तरीका बहुत इंपॉर्टेंट। सपोज हमारी एंट्री है bank account debit, so please make sure आप ऐसे ही लिखिए, आप ट्वेल्थ में इलेवेंथ में नहीं, you can't make silly mistakes, right. To cash account, अगर मेरी ये एंट्री है तो, तो मैं अकाउंट भी लगाऊंगा, मैं दोनों तरफ से डेबिट का सिंबल भी लिखूंगा, जो अमाउंट है वो अमाउंट में मैं कॉमास भी लगाऊंगा, फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे, फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे। And the most important thing, मैं नरेशन भी पूरा लिखूंगा, चाहे छोटा लिखूंगा बट लिखूंगा जरूर। बीइंग से स्टार्ट करके जो भी होगा भाई, बीइंग कैश डिपॉजिटेड या बीइंग कैश विड्रॉन, जो भी आपको लिखना है you have to mention in this narration, चाहे वो नरेशन एक लाइन का हो बट आपको मेंशन करना है। सिंगल एंट्री क्यों ना हो, please make the whole format. अब बच्चे कहेंगे सर हमारा पेपर छूट जाता है, क्या करें सर, अगर इतना सब करने जाएंगे पेपर छूट जाएगा। उसका भी सोल्यूशन है, आप पूरा डब्बा मत बनाइए, आप खाली एक लाइन इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर और आप चालू कर दीजिए।
ठीक है, आपको लग रहा है नहीं सर हम इतना भी नहीं कर पाएंगे तो भी पेपर छूट जाएगा, तो एक और सोल्यूशन है, आप सीधा एंट्री करना स्टार्ट कीजिए, डब्बे मत बनाइए। आप खाली यहाँ पे लिख दीजिए डेट, ठीक है, यहां लिख दीजिए पर्टिकुलर्स, यहां लिख दीजिए एलएफ, यहां लिख दीजिए डेबिट, यहां लिख दीजिए क्रेडिट, ब्रैकेट में ऊपर लिख दीजिए इन रुपीज, ये लिखना बहुत जरूरी है। फिर सीधा एंट्री करना चालू कर दीजिए, बैंक अकाउंट डेबिट, फिर टू कैश अकाउंट, ठीक है, फिर यहां लिख दीजिए फिफ्टी थाउजेंड, मैंने अज्यूम किया ये अमाउंट फिफ्टी थाउजेंड, यहाँ पे लिख दीजिए बीइंग, और जो भी आपका नरेशन होगा वो आप कंटिन्यू करके यहाँ पे क्लोज कर दीजिए। कोई लाइन ड्रॉ मत करिए, चलेगा, एक बार के लिए ऐसा बना दीजिए। अगर आखिर में टाइम बचेगा तो हम स्केल पेंसिल को पूरा यूज करेंगे, नहीं बचेगा तो भी कोई बात नहीं भैया, हमने प्रेजेंटेशन किया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट में अगर टाइम बचे पांच मिनट तो पेन से फटाफट लाइन खींच देना, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम पेन से लाइन ड्रॉ कर देंगे। अगर हमें लग रहा हमारे पास टाइम नहीं बचा है तो कोई टेंशन नहीं है, चलो भैया पेन से डब्बा बना के आएंगे, बट डब्बा बना के आएंगे, राइट। एग्जामिनर भी समझदार है, पेपर अगर लेंदी होगा वो भी जानता है कि पेपर लेंदी रहा था। और मैं मैक्सिमम टाइम आपको बताता हूं Accounts का पेपर लेंदी नहीं होता है, आप सोचने में समय बिगाड़ते हैं। और आप ज्यादा क्यों सोचते हैं? क्योंकि आप प्रैक्टिस कम करते हैं। अगर आप प्रैक्टिस ज्यादा करेंगे, सम ज्यादा सॉल्व करेंगे, ज्यादा सोचना पड़ेगा नहीं। तो ये हो गया हमारा सेकेंड पॉइंट, हम जनरल एंट्रीज कैसे लिखेंगे। तीसरा पॉइंट आता है लेजर्स कैसे बनाएंगे। हमें मोस्टली लेजर्स में पूछे जाते हैं रिवैल्यूएशन का अकाउंट या कैपिटल का अकाउंट, तो ये अकाउंट कैसे बनाए जाने चाहिए। सबसे पहले जब कभी भी आप रिवैल्यूएशन का अकाउंट बना रहे हैं गाइस, इनको पूरा आपको परफेक्ट फॉर्मेटिंग देना पड़ेगा। आप जब भी रिवैल्यूएशन बनाते हैं, हम बहुत बार गलती करते हैं, हम यहाँ पे लिख देते हैं पर्टिकुलर्स, यहाँ पे लिख देते हैं अमाउंट, हम ब्रैकेट में रुपीस सिंबल लगाना भूल जाते हैं। फिर वापस से हम यहाँ पे डेबिट लगाना भूल जाते हैं, यहाँ पे हम क्रेडिट लगाना भूल जाते हैं, हम टू और बाय लगाना भूल जाते हैं। तो ये छोटी-छोटी गलतियां मत करें, बिल्कुल भी मत करिए, क्योंकि ये छोटी-छोटी चीजें ही आपको 99 पे रोक देती है, 100 तक नहीं आने देती है, या 34 पे आप फेल हो जाते हैं, 35 तक नहीं आने देती है। So please make sure don't make silly mistakes. Ledger के सारे फॉर्मेट प्रॉपरली बनाइए, formats are very important for accounts, उसको हल्के में मत लीजिए। नेक्स्ट वन आती है सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसे हम बोलते हैं बैलेंस शीट। आपको कुछ चीजें ध्यान देनी पड़ेगी। जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं वहां हम लिखते हैं तो आपको बैलेंस शीट भी पूरा लिखना पड़ेगा, balance sheet as at thirty first March two thousand twenty three and so and so, आपको पूरा बैलेंस शीट में डेटा देना पड़ेगा। कुछ लोग बच्चे मुझे पूछते हैं सर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे पर्टिकुलर्स और अमाउंट, पर्टिकुलर्स और अमाउंट चलेगा क्या? हाँ चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा आप मत करिए। यहाँ आपका करिए कैपिटल प्लस लायबिलिटी और यहाँ आप करिए अमाउंट, ब्रैकेट में रुपीस का सिंबल कभी भी लगाना भूलिए मत। कुछ बच्चे मुझे पूछते हैं कि सर जरूरी है कि बैलेंस शीट के एक स्पेसिफिक फॉर्मेट में लिखा जाए? स्पेसिफिक फॉर्मेट यानी कि सबसे पहले ऊपर लिखे जाएंगे सारे के सारे एसेट्स, जिसमें सबसे पहले आते हैं नॉन करंट एसेट्स जिसको हम लोग फिक्स एसेट्स भी बोलते हैं, फिर आते हैं करंट एसेट्स, फिर आते हैं मिसेलेनियस जिसको हम बोलते हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स। तो क्या सर इस तरीके से लिखना चाहिए? तो बेटा लोग मैं तो कहूंगा हंड्रेड परसेंट इस तरीके से लिखना चाहिए।
आप ट्वेल्थ खत्म कर रहे हैं, स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, तो आपको बैलेंस शीट तरीके से बनाना आना चाहिए। अगर हम बात करें हमारी लेफ्ट साइड की, कैपिटल लायबिलिटी साइड की, तो सबसे ऊपर कैपिटल आता है तो वैसे ही लिखना है, उसके नीचे रिजर्व्स आते हैं तो वैसे ही लिखना है, उसके नीचे नॉन करंट लायबिलिटी आती है और उसके नीचे करंट लायबिलिटी आती है। You have to maintain all those things in the same format. This is balance sheet guys, you can't make fun of it. आपको सब कुछ तरीके से करना पड़ेगा। And the last and the most important thing, आप लोग दो वर्ड के बीच में कंफ्यूज हो जाते हो। एक होता है वर्किंग नोट और एक होता है रफ वर्क। आप दोनों में फर्क समझो मेरे भाइयों, फर्क समझो बहनों। वर्किंग नोट और रफ वर्क में फर्क है। रफ वर्क के कोई भी मार्क्स मिलते नहीं है, वर्किंग नोट के मार्क्स मिलते हैं। वर्किंग नोट रफ वर्क नहीं है, वर्किंग नोट आपका मेन आंसर है, उसको अच्छे से बनाना पड़ेगा। कभी कभार हम वर्किंग में बनाते हैं ओपनिंग कैपिटल निकालने के लिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल गिनने के लिए वर्किंग बनाते हैं, तो ये सारी वर्किंग नोट होती है। बट कभी कभार हम कैलकुलेशंस पीछे करते हैं एक रफ पेज पे या कुछ चीजें पीछे लिख के कर देते हैं, that is rough work. Rough work का कोई भी तरीके का प्रेजेंटेशन मैटर नहीं करता। आप रफ वर्क कैसे भी कर सकते हैं, four thirty five into twenty five, जो आपको आंसर आया वहां करो। तो आप एक पेज के ऊपर रफ वर्क लिख के उस पेज में चाहो जितने लिटोरे करो, कोई फर्क पड़ता नहीं है। पर अगर वो वर्किंग नोट है तो उसको आपको पूरी इज्जत देनी पड़ेगी, उसके लिए पूरा परफेक्ट प्रेजेंटेशन बनाना पड़ेगा, आप उसको हल्के में ले सकते नहीं हो। सो, सबसे ज्यादा चीज इस पे ध्यान देना। बहुत सारे बच्चे वर्किंग नोट को कैसे भी ड्रॉ कर देते हैं, कैसे भी बना देते हैं, that is not a good thing to do. So please make sure आप अपने वर्किंग नोट को थोड़ा तरीके से बनाइएगा। इसके बाद में आपके मोस्टली सारे के सारे चैप्टर्स में अगर हम बात करें शेयर कैपिटल, उसमें जनरल एंट्री के फॉर्मेट्स आते हैं, प्रॉपर्ली बनाइएगा। उसके बाद में हम बात करें अकाउंटिंग रेशियो, उसमें फॉर्मेट्स के ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके फॉर्मुलेज। आप फॉर्मूले को अच्छे से मेंशन करके सम्स को सॉल्व करिएगा, आप डायरेक्टली करोगे नहीं चलेगा। And the most important chapter cash flow, आप कैश फ्लो के फॉर्मेट के साथ बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते हो। कैश फ्लो में फॉर्मेट ही भगवान है आपका, तो आपको ये सारे फॉर्मेट्स बहुत अच्छे से याद करने पड़ेंगे। और मैं फिर से रिपीट करूंगा, बार-बार रिपीट करूंगा, लगातार रिपीट करूंगा, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, वही एक चीज है जो आपको Accounts में सबसे ज्यादा मार्क्स दिला सकती है। समझ में आ गई बात? तो चलिए वापस से मिलते हैं अगले कुछ मैं आपको अच्छे पॉइंट्स बताने वाला हूं बाकी सब्जेक्ट्स को लेके। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम, ध्यान रखते रहिए।